अगर आपसे कोई पूछे उसने मेरी मदद की, इसको हिंदी में लिखिए या बोलिए, और आपको स्ट्रक्चर भी पता है और आप सारे वर्ड्स का मीनिंग भी जानते हैं, बट आप एक वर्ड का मीनिंग नहीं जानते हैं, वो है मेरी। और आप अगर किसी से इसका मीनिंग पूछिएगा तो वो आपको बताएगा माय। आप डिक्शनरी में भी इसके मीनिंग को देखिएगा तो उसमें आपको माय ही मिलेगा। तो उस हिसाब से अगर आप इस सेंटेंस को बनाएंगे तो हो जाएगा ही हेल्प्ड my. तो क्या ये सेंटेंस सही है? नहीं, ये सेंटेंस बिल्कुल गलत है। तो सही क्या होगा? सही होगा ही हेल्प्ड मी। ये एक सही सेंटेंस होगा। तो यहां पर माय नहीं होके मी होगा। तो आखिर हमारा ये कंफ्यूजन कैसे दूर होगा? तो इन कंफ्यूजन्स को दूर करने के लिए और प्रोनाउंस के सही यूज को जानने के लिए हमें केस सीखने की जरूरत होती है। इंग्लिश में कितने केस होते हैं, उनके कौन-कौन से रूप होते हैं, उनका क्या यूज होता है, तो इसको बेहतर ढंग से समझने के लिए हम लोग Case Table के माध्यम से केस का स्टडी करते हैं। तो चलिए हम लोग Case Table के माध्यम से केस का स्टडी करते हैं। इंग्लिश में चार केस होते हैं। Nominative Case यानी कर्ता कारक, Objective Case यानी कर्म कारक, Possessive Case यानी संबंध कारक और Vocative Case यानी संबोधन कारक। और केस को समझने का सबसे बेस्ट तरीका है Case Table. तो आज हम लोग Case Table के माध्यम से केस को समझेंगे। तो देखिए, जैसे Case Table में Nominative Case है यानी कि कर्ता कारक, Objective Case है कर्म कारक, फिर Possessive Case है यानी कि संबंध कारक। Possessive Case में दो पार्ट है, पॉजेसिव एडजेक्टिव और Possessive Pronoun. Case Table में हमने एक और चीज इंक्लूड किया है, वो है Reflexive Pronoun. और Reflexive Pronoun को समझने के बाद हमारे लिए प्रोनाउंस के यूज को समझना और आसान हो जाएगा। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले Nominative Case यानी कि कर्ता कारक। तो Nominative Case में होता है आई, वी, यू, ही यानी कि पुल्लिंग में, शी यानी कि स्त्रीलिंग में, और इट तथा दे। उसी तरह से Objective Case में यानी कि कर्म कारक में होगा me, us, you, him, her, it और देम। Possessive Case की बात करें तो Possessive Case में दो पार्ट्स होते हैं, पॉजेसिव एडजेक्टिव और Possessive Pronoun. तो सबसे पहले पॉजेसिव एडजेक्टिव की बात करें तो पॉजेसिव एडजेक्टिव में होता है my, our, your, his, her, its और देयर। इसी तरह से Possessive Pronoun में होगा mine, ours, yours, his, hers और देयर्स। और अब हम Reflexive Pronoun की बात करें तो Reflexive Pronoun में हो जाता है myself, ourselves, yourself singular में, योरसेल्फ्स प्लूरल में, हिमसेल्फ, हरसेल्फ, इटसेल्फ और देमसेल्फ्स। और Vocative Case की बात करें तो Vocative Case में होता है hey, hi, hello, John, Ramesh, Rahul, इसी तरह से। और इसको हम दूसरे तरीके से इस तरह से समझेंगे, जैसे Nominative Case में आई, Objective Case में मी, Possessive Case में पॉजिटिव एडजेक्टिव में हो जाएगा माय और Possessive Pronoun में हो जाएगा माइन, Reflexive Pronoun में ये हो जाएगा my self. फिर वी की बात करें तो Nominative Case में होता है वी, यही Objective Case में बदल के हो जाता है अस, Possessive Case में पॉजिटिव एडजेक्टिव में हो जाता है आवर और Possessive Pronoun में हो जाता है आवर्स, और वहीं Reflexive Pronoun में हो जाता है our selves. You की बात करें तो you Nominative Case में होता है, यही Objective Case में यू ही रहता है, और Possessive Case में पॉजिटिव एडजेक्टिव में योर होता है, Possessive Pronoun में ये योर्स हो जाता है। और Reflexive Pronoun की बात करें तो Reflexive Pronoun में सिंगुलर में हो जाता है your self और प्लूरल में हो जाता है your selves. ही की बात करें तो Nominative Case में होगा ही, वो Objective Case में हो जाएगा हिम, Possessive Case में पॉजिटिव एडजेक्टिव में हो जाएगा हिज और Possessive Pronoun में ही हिज ही रहेगा और Reflexive Pronoun में हो जाएगा हिमसेल्फ। She की बात करें तो Nominative Case में होगा she, Objective Case में हो जाएगा हर, और Possessive Case में पॉजिटिव एडजेक्टिव में हर ही होगा और Possessive Pronoun में हर्स हो जाएगा तथा Reflexive Pronoun में वो हो जाएगा हर सेल्फ। It की बात करें तो Nominative Case में होगा इट, वो Objective Case में इट ही होगा, Possessive Case में पॉजिटिव एडजेक्टिव में इट्स होता है और Possessive Pronoun में इट्स का कोई यूज नहीं होता है, और ये Reflexive Pronoun में हो जाता है इटसेल्फ। और सबसे अंत में दे की बात करें तो Nominative Case में दे होता है, Objective Case में हो जाता है देम। Possessive Case की बात करें तो पॉजिटिव एडजेक्टिव में हो जाएगा there, Possessive Pronoun में हो जाएगा देयर्स, और सबसे लास्ट में Reflexive Pronoun में दे बदल के हो जाता है देमसेल्व्स। यहां पर जितने भी प्रोनाउंस हैं उन सारे प्रोनाउंस के मैंने हिंदी में अर्थ लिख दिए हैं। आप चाहें तो सारे वर्ड्स को इसके मीनिंग सहित अपने नोटबुक में नोट कर सकते हैं, आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। मैं आपको एक एग्जांपल बताना चाहता हूं। जैसे आई को ले लेते हैं तो आई के कई सारे अर्थ होते हैं, मैं, मैंने, मुझे, मुझसे, मुझको। जैसे हम बात करते हैं मैं से, तो मैं एक छात्र हूं, तो I am a student. फिर बात करें मैंने, मैंने उसकी मदद की, तो हो जाएगा I helped him. फिर बात करते हैं मुझे, मुझे एक कलम चाहिए, तो I need a pen. फिर मुझसे गलती हो गई, I made a mistake. मुझको, मुझको आपकी मदद चाहिए, I need your help या I need your cooperation. इसी प्रकार से हम सारे वर्ड्स को उसके मीनिंग के हिसाब से और सेंटेंस के हिसाब से यूज करते हैं। और सबसे लास्ट में हम Vocative Case की बात करें, जैसे hey, hey listen to me. फिर करते हैं हाय की बात, hi do you know me.
Hello, how are you. जैसे जॉन किसी व्यक्ति का नाम है, जॉन आर यू ओके। फिर Rameez, Rameez did you complete your homework. Rahul you have done tremendous job. तो इस तरह से हम Case Table के माध्यम से प्रोनाउंस के सही यूज को सीखते हैं, चाहे हम बोल रहे होते हैं चाहे हम लिख रहे होते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इस video लेक्चर के माध्यम से Case और उसके यूज के बारे में अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। तो आज के लिए इतना ही। Good bye.